Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका सेकंड क्वेश्चन था उसका बचा हुआ पार्ट, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन का आपका बचा हुआ पार्ट, ठीक है, जिसमें आपसे पूछ रहा है कि ApoSpory, ठीक है, ApoSpory पर आपको क्या करनी है, टिप्पणी लिखनी है। क्या करनी है, टिप्पणी लिखनी है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, एपोगैमी, ठीक है, एपोगैमी पर टिप्पणी लिखी थी। अब हम दूसरा भाग है ये उसी का, जिसमें पूछ रहा है कि ApoSpory पर आपने टिप्पणी लिखनी है, यानी कि ApoSpory जो है वो आपका क्या होता है, ठीक है, ApoSpory आपका क्या होता है ये आपने बताना है, या इस पर क्या करना है अभी आपको टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं ApoSpory की, ठीक है, किसकी, ApoSpory की। कह रहा है बीजाणुकोद्भिद, क्या, बीजाणुकोद्भिद के स्पोर के अतिरिक्त और किसी भाग से सीधे ही युग्मकोद्भिद बनने की क्रिया को ApoSpory कहते हैं। किससे कहते हैं भाई, जो आपका युग्मकोद्भिद है वो आपका कहाँ से ना बनकर, बीजाणुद्भिद से ना बनकर किसी दूसरे भाग से बन जाए। किससे बन जाए, किसी दूसरे भाग से बन जाए, तो यही क्रिया आपकी क्या कहलाती है, ApoSpory कहलाती है, ठीक है। युग्मकोद्भिद तो बनेगा, क्या बनेगा भाई, युग्मकोद्भिद तो बनेगा, लेकिन किससे बनेगा, किसी भाग से सीधे ही बन जाए, ठीक है। युग बीजाणुद्भिद के स्पोर के अतिरिक्त, मतलब इनके जो स्पोर होंगे, ठीक है, बीजाणुद्भिद के जो आपके स्पोर होंगे, इनके अलावा किसी अन्य भाग से जो है आपका क्या बन जाए, युग्मकोद्भिद बन जाए, ठीक है। तो यही क्रिया आपकी क्या कहलाती है, इसी क्रिया को हम ApoSpory कहते हैं, ठीक है, याद रहेगा। इसी क्रिया को क्या कहते हैं, ApoSpory कहते हैं। कह रहा है इस प्रकार बने युग्मकोद्भिद, क्या बनेगा, युग्मकोद्भिद। इसमें क्या होगा, में गुणसूत्रों की संख्या बीजाणुद्भिद के बराबर होती है। जो आपका युग्मकोद्भिद बना है इसमें भी, इसमें आपके गुणसूत्रों की संख्या बीजाणुद्भिद की संख्या में, बीजाणुद्भिद में जो आपके गुणसूत्रों की संख्या होती है उसके बराबर होगा, ठीक है, बीजाणुकोद्भिद में, ठीक है। सबसे पहले जो आपके ड्रूरी हैं, क्या है, ड्रूरी ने अठारह सौ चौरासी में किसको, एथीनियम फिलिक्स फेमिना नामक फर्न में इस क्रिया का अवलोकन किया था। किसने किया था भी सबसे पहले, ड्रूरी ने। कब, अठारह सौ चौरासी में। ये आपका क्या है, एथीनियम फिलिक्स फेमिना, ये आपका क्या है, एक, एक आपका पौधा है, ठीक है, फर्न है, ठीक है। इसमें क्या किया था, इस क्रिया का जो है अवलोकन किया था या इसका अध्ययन किया था, ठीक है, किसने, ड्रूरी ने 1884 में। उन्होंने देखा कि प्रोथैलस का विकास स्पोरेंजियम के वृंत, किससे, स्पोरेंजियम के वृंत तथा उसकी भित्ति से हो गया है। जो आपका प्रोथैलस है उसका विकास किससे हो गया है? स्पोरेंजियम के वृंत तथा उसकी भित्ति से जो है प्रोथैलस का विकास हो गया है। उसके बाद इसे अन्य अनेकों, किसमें? अन्य अनेकों फर्न में पाया गया, ठीक है, किसमें पाया गया? इसके बाद इसको कई सारे फर, फर्नों में जो है देखा गया या इसका अध्ययन किया गया या इसको पाया गया। कह रहा है इसमें यह पाया गया कि प्रोथैलस का विकास स्पोरोफाइट के वेजिटेटिव भाग से भाग से बिना स्पोर अंकुरण के जो है संपन्न हो जाता है। कैसे हो जाता है भाई? बिना स्पोर अंकुरण के, यानी कि स्पोर का जो है अंकुरण नहीं होता या जर्मेशन नहीं होता, इससे पहले ही क्या हो जाता है आपका स्पोरोफाइट का जो है प्रोथैलस का विकास हो जाता है। किसका विकास हो जाता है? प्रोथैलस का विकास हो जाता है स्पोरोफाइट के वेजिटेटिव, मतलब किसको कहते हैं? कायिक भाग। क्या कहते हैं? कायिक भाग, कायिक भाग या फिजिकल पार्ट कहते हैं किसी पौधे का, ठीक है। कह रहा अब यह क्रिया दर्जनों पौधों में देखी जा सक, देखी जा चुकी है, ठीक है। अब इस तरह की जो क्रियाएं हैं, यानी कि क्या हो रहा है, विकास हो रहा है किसका? प्रोथैलस का। अब जो है इस तरह का विकास प्रोथैलस का कई पौधों में जो है देखने को मिलता है। कह रहा सर्व सर्वाधिकारी 1936 में, 1936 में ने इसे क्या था, ऑस्मुंडा जेवानिका में देखा। किसने देखा था भाई? सर्वाधिकारी 1936 ने इसे कब, किसमें देखा था? ऑस्मुंडा जेवानिका में देखा। चार्ल्स मोरलांग उन्नीस सौ सत्तावन ने, ये चार्ल्स मोरलांग क्या है आपके साइंटिस्ट है, ये भी क्या है आपके सर्वाधिकारी, ये भी साइंटिस्ट है जिन्होंने 1936 में इसे देखा था, ठीक है। किसमें? इसमें देखा था ऑस्मुंडा जेवानिका में। और ये आपके हैं चार्ल्स मोरलांग जिन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में एस्प्लीनियम, क्या एस्प्लीनियम की तीन स्पीसीज में इसे पाया, किसको? एपोस्पोरी को, ठीक है। तो ये आपके दो साइंटिस्ट हैं, सर्वाधिकारी 1936 में और आपका चार्ल्स मोरलांग उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। तो इन्होंने किसमें देखा था? एस्प्लीनियम की तीन स्पीसीज में जो है इसे देखा था, किसको? एपोस्पोरी को। कह रहा है एपोस्पोरी होने के विभिन्न कारण हैं, कुछ ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से जो है एपोस्पोरी उत्पन्न होती है या एपोस्पोरी जो है आपको देखने को मिलती है। पहला कारण क्या है, जिसको ब्रिस्टन ने बताया था उन्नीस सौ बासठ में। किसने? उन्नीस सौ बासठ में आपके ब्रिस्टन ने बताया था कि पहला कारण क्या है कि इनने कहा था कि ने पाया कि खनिज पोषण की कमी से एपोस्पोरी होती है। तो इन्होंने आपके ब्रिस्टन ने बताया या इन्होंने पाया कि खनिज पोषक की खनिज पोषण की कमी से जो है आपकी ApoSpory देखने को मिलती है, ठीक है। पूरी तरह से जो है पौधे को खनिज का पोषण न मिल पाना, ठीक। सेकंड कह रहा है जियोबेल ने सन उन्नीस सौ बासठ में, आपके ब्रिस्टन ने भी उन्नीस सौ बासठ में देखा था और आपके जियोबेल ने भी कब उन्नीस सौ बासठ में देखा कि स्पोरोफाइट की स्थिति और बनने वाले अंगों में परस्पर संबंध है। उनने देखा कि जो आपका स्पोरोफाइट है और बनने वाले जो आपके अन्य अंग हैं उन दोनों में सीधा क्या है, संबंध है, ठीक है, सीधा रिलेशन है परस्पर एक दूसरे से। और आपके कोशर की अगर हम बात करें तो इन्होंने उन्नीस सौ बीस में, ठीक है, कब उन्नीस सौ बीस, जो कि इन दोनों से लगभग बहुत पहले, इन्होंने देखा कि मध्यम अथवा धीमे प्रकाश में पत्तियों के ऊपर क्या हो जाता है, प्रोथैलस बन जाते हैं। क्या हो जाते हैं, जब प्रकाश आपका कम होगा या मध्यम होगा तब क्या होगा, पत्तियों के ऊपर क्या बन जाते हैं आपके, प्रोथैलस बन जाते हैं मध्यम या धीमे प्रकाश में। कह रहा है जबकि तीव्र प्रकाश की स्थिति में स्पोरोफाइटिक कलिका, स्पोरोफाइटिक कलिका बन जाती है, ठीक है। जब तेज प्रकाश होगा तो क्या हो जाएगा आपका, स्पोरोफाइटिक कलिका बन जाती है। जब मध्यम प्रकाश होगा तो क्या होगा, पत्तियों के ऊपर आपका प्रोथैलस का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये तो था आपका ApoSpory, क्या था, ApoSpory, ठीक है। तो इस तरह से आपके सेकंड क्वेश्चन के दो भाग कंप्लीट हो गए। थर्ड भाग में हमने पढ़ना है आपका लिगुलस, क्या पढ़ना है, लिगुलस, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.